हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने चनल गुरुमांती श्टूपर आज की वीडियो उन सभी स्टूबेंट्स के लिए है जो बच्चे एरफोर्स जॉइन करना चाते हैं जिनका सपना है कि वो एरफोर्स में जॉब करना चाते हैं जो चाते हैं कि उनकी सरकारी नोकरी हो 12 के बाद जो बच्चा चाता है कि हमको 12 के बाद में ज्यादा संगर्स ना करना पड़े तुरंत हमें जॉब मिल जाए तो उन सभी के लिए ये वीडियो डेडिकेट है और इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो एरफोर्स का है वो आपको किस तरीके से आगए आपकी स्टेटीजी रहेगी कैस तरीके समें काम करने वाले हैं देखें सबसे पहले जान लोग जो एरफोर्स X और Y दोनों ग्रूपों के लिए एक फिरी बैच बना दिया हमने फिलाइंग बैच फिलाइंग बैच है पूरा एरफोर्स और X ग्रूप य ग्रूप दोनों के लिए है बिल्कुल पून रूप से फिरी है लिंक आपको नीचे डिस्कस्पन में दे रख्योगी फिलाइंग बैच तो आप जोईन कर लीजिए बिल्कुल फिरी है टेलिग्राम पर आप इसको जोईन करोगे तो जोईन करने के लिए आपके मुवाइल में टेलिग्राम जरूर होना चाहिए टेलिग्राम डाउनलोड कर लीजिएगा डाउनलोड करने के बाद में इस वाले बैच को जोईन कर लीजिए बिल्कुल फिरी है इसके फायदे क्या-क्या है जो भी हमारा Air Force X और Y ग्रूप से जो भी material होगा मैं इसी बैच में प्रोवाइड करा हुआ बिल्कुल फिरी आपकोस्ट प्रोवाइड करा हुआ सारी PDF बगएरा आगे दूँआ तो मैं वो इसी पर दूँआ और आपको प्रेटी सेट जो मैं आपको प्रोवाइड करा हुआ Air Force के वो भी मैं इसी बैच में प्रोवाइड करा हुआ तो आप कोई भी क्लास के हो चाहे BSC के हो चाहे आप इंटर के हो यदि आपका शपना है कि मेरे को Air Force जोईन करना Air Force का आप टेस्ट देना चाहते हो तो आप जरूर इसको जोईन कर लेना और हाँ जो वच्चे इसको जोईन कर लेना क्यूकिश्र के आपकी जो फिजिक्स है वो विलकुल उसी लेवल की करा हुआ जो इस एते डिक अपल लेवल की स्बस्क्राइब और वाई दोनों गुरूप में एपलाई करना ओके तो आप लोगों घबराने वाली कोई भी बात नहीं रहेगी आपको किसी को भी टेंसल लेने की भी कोई बात नहीं रहेगी आप आसानी से इसको कर पाऊगे और देखलो दोनों में आ जाए नमर तो अपनी चॉइस कर लेना यदि X में आए तो Y में आजाएगा आपका तो इसी लिए आप लोग याद रखना जो Y ग्रूप होता है उसमें इंटर वाले जो इंटर का जो मैत है वो वाला नहीं उसमें अलग तरीके का मैत अलग तरीके की थोड़ी सी यानि की रीजिनिंग बगर आती है तो वो भी में सेलरी थोड़ी जादा होती है इसकी थोड़ी कम होती है एक्स ग्रूप वालों की जो बेसिक पे है वो 33,000 है उसके उपर उस पर फंड बगरा और उस पर भत्ते बगरा मिलते हैं तो आपका लगवग लगवग 40,000 से पिलत बैठेगी शुरूवात की इंकम और Y ग्रूप का 26,000 कुछ है यानि 27,000 के लगवग है इसकी बेसिक पे तो इसकी आपका वही 35,000 के सम्थिंग बैठीती है तो इन दोनों में लगवग 5-7,000 का अंतर रहता है इंकम में तो आप लोगों को घबराने वाली बात नहीं है यह सुरूवात की है बाकि आगे तो बढ़ती रहती है हर साल में दो बार बढ़ती है इनकम अपकी ठीक है तो फिलाइंग बैच है लिंक आपको नीचे डिस्क्रप्शन में मिल जाएगी बिल्कुल फिरी है अभी के अभी जॉइन कर लेना अब आती है बात आपके कुछ रंतेसर IIT और NEET का भी स्टार्ट करो बहुत जल्दी इस जिसमें यह सारा कुछ आपको एक साथ कम्प्रीट कराती है बहुत जल्दी लेकर आ रहा हुँ तोड़ा सा समय दो अभी थोड़ी सी बोड़ी दिक्कत कर रहे है एक दो दिन जैसी मैं रिलेक्स हो जाओं आपके लिए आज वीडियो क्यों नहीं आपाई थी मैं फिर से बत नहीं है कोई खास तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपके लिए इतना है तो इसलिए इसकी वीडियो जो नहीं आपाई थे आगे दूसरी किलास फिजिक्स की जल्दी आईगे और में जल्दी इसके पैरलल चलता रहेगा आपका और वाई गुरूप के लिए भी हम करते रहेंगे तो इसलिए PCM वाले वच्चे ध्यान दें वो X और Y दोनों ग्रूप में फोरम एप्लाई कर सकते हैं तो दोनों ग्रूप में कर लेना राइट चलिएगा समझ में आगी बात जल्दी से आप इसका बैच को जॉइन कर लीजे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्श देगे मिलेंगे कुछ सी वीडियो में तब तक के लिए बाइबाया है